हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम जिनकी वीडियो रिकमेंडेशन है उनकी आईडी है मेंबर्स मेंबर। उन्होंने मुझसे सन 1970 की गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था, Terry C Fox versus Jan Timman. England में खेली गई ये गेम है। डी फोर के साथ यहाँ फॉक्स ने शुरू किया। टिमन ने यहाँ खेला knight F six, C four हुआ, E six, knight C three, bishop B four, Nimzo Indian defence खेला गया। ए थ्री बिशप पर attack, bishop takes C three, B takes C three, then हुआ सी फाइव, तो ई फोर वाइट ने किया। क्वीन गई यहाँ से ए फाइव स्क्वायर पर और स्टार्टिंग में ही थोड़े बहुत अटैक लगाने शुरू कर दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर वाइट ने पहले अपने ई पॉन को आगे पुश करके नाइट पर अटैक बनाया और नाइट मेरे नज़र में काफ़ी रिस्की पोजीशन पर गया। यहाँ ई फोर स्क्वायर पर प्रेशर बनता है इस सी थ्री स्क्वायर पर, लेकिन वो फायर बैक भी कर सकता है और जो किया भी। बिशप डी टू और यहाँ बिशप पर डिफेंस तो हो गया। ब्लैक के पास विनिंग सिचुएशन है इस सी थ्री स्क्वायर पर, लेकिन प्रॉब्लम्स है ना। गेम खेली भी कुछ इसी तरह से गई थी। नाइट सी सिक्स ब्लैक ने अपने पहले पीसेस को इंट्रोड्यूस किया गेम में। नाइट एफ थ्री वाइट ने भी अपने नाइट को निकाला, तो ब्लैक ने यहाँ किया knight takes C three. Risky move है, डायरेक्टली क्वीन पर अटैक है, लेकिन क्वीन ओके ऑब्वियस है सी टू स्क्वायर पर ही जाएगी और यहाँ नाइट क्लियरली अंडर थ्रेट है, काफी डेंजरस सिचुएशन हो सकती है। ब्लैक ने किया C takes D four, knight पर टेम्परेरी डिफेंस है, लेकिन क्या वाइट यहाँ नाइट टेक्स डी फोर नहीं कर सकता? कर सकता है, लेकिन उससे क्या बेनिफिट होगा? उससे बेनिफिट ब्लैक को ही होगा, क्योंकि नाइट टेक्स डी फोर होने के बाद क्वीन पर अटैक बनेगा। आप कहेंगे कि क्वीन टेक्स सी थ्री से यहाँ सिचुएशन वाइट की मजबूत हो जाती है, पर queen takes C three, bishop takes C three के बाद knight C two check forking this king and rook और एक्सचेंज अप होने का मौका यहाँ ब्लैक के पास होगा। खैर यहाँ खेला गया ए फोर पहले, देन हुआ बी सिक्स, बिशप आया ई टू स्क्वायर पर। मुझे ब्लैक की क्वीन की पोजीशन काफ़ी क्रैम्प्ड होती हुई नजर आ रही है। क्वीन के जाने के लिए कौन सा स्क्वायर बचा है? सिर्फ एक। हालांकि ई फाइव पॉन भी लिया जा सकता है, लेकिन बिशप ए सिक्स और बिशप के ए सिक्स स्क्वायर पर आने के बाद इमीडिएट कोई थ्रेट नहीं है, तो मेरे ख्याल से वाइट को रुक को सी वन स्क्वायर पर लेकर आ जाना चाहिए था, लेकिन किंग का एफ वन स्क्वायर पर जाना बिल्कुल भी लॉजिकल नहीं है। रुक सी एट यहाँ पहले ब्लैक ने किया, और क्या अब यहाँ नाइट से इस पॉन को लिया जा सकता है? शायद लिया जा सकता था। खैर जी थ्री यहाँ पहले वाइट ने किया, नाइट टेक सी फाइव और यहाँ एक पॉन जीतने का मौका मिला। Knight takes D four, knight को अनडिफेंडेड किया गया। Jan Timman की कैलकुलेशंस कहाँ से निकली है I don't know. यहाँ खेला गया knight takes C two. Knight takes C two होने के बाद डायरेक्टली क्वीन सेक्रीफाइस है, जानबूझकर खेला गया मूव है, तो ऑब्वियस है यहाँ बहुत सोच समझकर खेलना होगा। किंग टेक्स नाइट का मतलब है बिशप की इंट्रोडक्शन होगी, वो भी एक चेक के साथ, तो जानबूझकर खेला गया मूव है। वाइट को नाइट टेक्स सी टू कर लेना चाहिए था। खैर यहाँ bishop takes A five, queen sacrifice को एक्सेप्ट किया गया। नाइट टेक्स डी फोर होने के बाद क्वीन पर अटैक बना, क्वीन बिल्कुल सही स्क्वायर बी टू पर गई और यहाँ दोनों नाइट्स में से किसी एक नाइट पर तो अटैक बनेगा ही बनेगा, लेकिन Rook takes C four. Rook takes C four होने के बाद डिस्कवर्ड चेक की थ्रेट अभी भी है, जो क्वीन को कम से कम बिल्कुल लेने के लिए क्लियर इंडिकेशंस दे रही है। तो इस पॉइंट पर किंग को हटा लेना चाहिए था, डिस्कवर्ड चेक के चांसेस नहीं लेने चाहिए थे। आई थिंक ऐसा होने के बाद शायद ये गेम पूरी तरह से वाइट की फेवर में जा सकती थी। बी टेक्स ए फाइव होता, क्वीन से चेक आ जाती, रुक सी एट स्क्वायर पर जाता, क्वीन टेक्स ए सेवन, और गेम के काफ़ी चांसेस थे इस गेम में वाइट के पास डोमिनेट करने के। यहाँ किंग गया जी टू स्क्वायर पर, और किंग के जी टू स्क्वायर पर आने के बाद हुआ बिशप बी सेवन चेक, और बिशप की चेक के बाद क्या हो सकता है, नाइट की फॉक्स भी है खैर अभी फिलहाल। किंग गया यहाँ से एच थ्री स्क्वायर पर, बिशप टेक्स एच वन क्लियरली नजर आ रहा है, लेकिन क्वीन सेक्रीफाइस की है, क्या वो रुक के लिए की गई थी? रुक टेक्स एच वन नहीं, बिल्कुल नहीं। यहाँ हुआ knight D three. Knight D three का मतलब क्या है, सीधा सीधा क्वीन पर अटैक है। रुक की पोजीशन क्या कर रही है, यहाँ किंग को फोर्थ रैंक में नहीं आने देने वाली, बिशप किंग को जी टू स्क्वायर पर नहीं आने देने वाला। सिचुएशन तो क्रैम्प्ड नजर आ रही है। खैर वाइट का मूव है, वाइट ने अपनी क्वीन को लिया डी टू स्क्वायर पर, नाइट पर अटैक बनाया। आई डोंट थिंक अभी ये मूव कुछ खास वर्क करने वाला है, लेकिन नाइट एफ थ्री और नाइट के एफ थ्री स्क्वायर पर आने के बाद फ्रेंड्स अगले मूव में क्या थ्रेट है, एक चेक देने की, और सिर्फ यहाँ पर ब्लैक को एक चेक देनी है अपनी गेम जीतने के लिए। फिलहाल अटैक है क्वीन पर। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ क्वीन टेक्स डी थ्री के लिए ब्लैक जाएगा तो उसके बाद नाइट जी फाइव और वो चेकमेट होगी with the help of bishop and rook. तो यहाँ क्वीन गई ई थ्री स्क्वायर पर, बट नो यूज। यहाँ फाइनल मूव आया Jan Timman का नाइट जी फाइव चेक, और यहाँ इस मूव के बाद भी रेजिग्नेशन आया Terry C Fox का। ऐसा क्यों? क्योंकि आप कहेंगे क्वीन टेक्स जी फाइव से सब कुछ सॉल्व हो गया, पर नाइट टेक्स एफ टू से फिर दोबारा वही चेकमेट होगी। तो इसी कारण से इस मूव के बाद यहाँ Terry C Fox ने रिजाइन कर दिया। फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.